कई बार जो बैगर होते हैं उनकी डेथ हो गई, कूड़ेदान में या कूड़े के ढेर के पास डेथ हो गई, स्मेल आ रही, किसी को क्या पता। वहां पर जो जानवर होते हैं डॉग्स, कई बार वो भी बॉडी नोच लेते हैं। नौ साल का बच्चा था, उसके फादर ने उसके सामने सुसाइड कर लिया रस्सी से। नौ साल का बच्चा पापा को लटका देख रहा तो उसके दिमाग की नस फट गई। ऐसे अच्छे कर्म तो करो कि मरने के बाद तुम्हें अग्नि तो मिल जाए। तो अगले दिन दो ढाई लाख रुपए लेके लोग आ गए, जरूरत थी पचास हजार की। अब किसी का बच्चा नहीं है, वो कहता है यार इसको बचाओ। कई बार क्या होता है पाजी, पेशेंट को मरे दो दो साल हो जाते हैं, उसकी दो साल बाद वीडियो फेसबुक पे फिर चल जाती है। वो बठिंडा बस स्टैंड में कोई बच्ची को बिस्कुट दे गया अंदर, उसकी माँ थी कि दादी थी कि कौन थी, लॉक लगा के चला गया। लोगों को कभी भी हेल्प करने के लिए सोचना नहीं चाहिए।
सो गाइस, कहते हैं कि हर सुपर हीरो के पीछे केप होता है, लेकिन ज़रूरी नहीं कि सुपर हीरो के पीछे केप ही हो। कुछ सुपर हीरो ऐसे होते हैं जिनके पीछे केप नहीं होता, लेकिन फिर भी वो केप वाले सुपर हीरो से बेस्ट होते हैं। एक NGO है जिसका नाम है एक जरिया। एक जरिया जो मैं बोलती हूँ पंजाबी विच तो मैनू इतनी खुशी होती है, मेरी पंजाबी निकल रही है बीच में। वो एक ऐसी NGO है, बहुत सारी NGO देखे जो पैसे मांगते हैं, ये ऐसी NGO है कहती पैसे हमें मत दो, ये है सामने जिसको चाहिए इसको दो। फिर भी बिना पैसे लिए उन्होंने एक लाख से ज़्यादा लोगों की मदद की है। कितने ब्लेस्ड हैं ये लोग। हम क्या कर रहे हैं, मुझे कभी-कभी ऐसा लगता है कि हम क्या कर रहे हैं। ये लोग कभी कहते हैं ना कि भगवान आपको कभी-कभी हर जगह नहीं दिखते, कुछ ऐसी जगह हैं जहाँ दिख जाते हैं। और आज मैं तो कहूँगी कि आ, मेरे लिए तो मेरा छोटा भाई है और बड़ा प्राउड है कि ये जो NGO है ये Punjab की NGO है। बड़ी खुशी होती है कि एक यंग लड़का, हैंडसम लड़का, जो आजकल के लड़के देखती हूँ वीडियो ये वो रीलों में लगे हैं, भाई ये लड़का कैसा है, लड़कियां जिस पे मरती है वो अपने काम पे मरता है। तो आइए मिलते हैं अनमोल से। अनमोल कवात्रा, ये भाई सुपरस्टार है Punjab के, सुपरस्टार टीवी पे आके नाच गा के नहीं, हेल्प करके। क्यों हर्ष?
कोई मान ही नहीं सकता कि एक NGO है जो एक लाख से ज़्यादा लोगों की मदद कर चुका है, लेकिन उस NGO के अकाउंट में एक रुपया भी नहीं आया है। ये अपने आप में ही एक अलग बात है और उस बात को हम चाहते हैं कि पूरा हिंदुस्तान समझे हमारे साथ आज। तो अनमोल, सबसे पहले प्लीज़ एक ज़रिया की शुरुआत और थोड़ा उसके बारे में बताइए।
एक जरिया फाउंडेशन की शुरुआत पाजी आज से आठ साल पहले हुई। तो कहते हैं ना कि घर में माहौल वैसा होना चाहिए तभी आपके बच्चे सीखते हैं। तो मेरे घर में माहौल वैसा था।
हम्म, हम्म, हम्म।
मेरे पापा जो हैं वो पिछले दस साल से अनसर्टेनिटीज़ जो डेड बॉडीज़ होती हैं, लवारिस लाशें, उनका संस्कार करते हैं। लुधियाना में जितनी बॉडीज़ आती हैं, जैसे ना ये मैं बात नेशनल टीवी पे बताना चाहता हूँ आपके प्लेटफॉर्म के जरिए।
यस।
जो बंदा लवारिस होता है ना, जैसे प्रवासी बंदा होता है, कोई Punjab में काम करने आते हैं, बिहार यूपी से लेबर करने आते हैं, उनकी डेथ होगी सपोज, उनकी जेब में कोई आधार कार्ड नहीं है, कोई कुछ नहीं है, वो रोड पे डेथ होगी तो पुलिस ने उनको 72 आवर्स रखना है, उसके बारे में पता लगता है उसके घर वालों के, अगर नहीं पता लगता तो उसका संस्कार कर देते। तो मेरे पापा को पता लगा दस बारह साल पहले कि उन लोगों का जो संस्कार है वो पुराने टायर से किया जाता है।
क्योंकि एक संस्कार का खर्चा तीन चार हज़ार होता है। तो पापा ने उनको देखा कि यार एक बंदे को टायर से साड़ रहे हो, दो सौ तीन सौ रुपये का टायर लेके। तो पापा ने अपने दोस्तों से शुरू किया कि यार एक संस्कार की सेवा हर्ष भाई आपकी। तो आपने बोला यार पापा का नाम मेरे मिस्टर राजकुमार है, राजू खाते च पवा वो कहते नहीं, नहीं आना पैना। शमशान घाट बुलाते हैं लोगों को कि इस बंदे का संस्कार तुमने करवाया, उससे बुरी बात। कई बार जो बैगर होते हैं उनकी डेथ हो गई, कूड़ेदान में या कूड़े के ढेर के पास डेथ हो गई, स्मेल आ रही, किसी को क्या पता। वहाँ पर जो जानवर होते हैं डॉग्स, कई बार वो भी बॉडी नोच लेते हैं। कई बार किसी का पैर नहीं होता, कई बार किसी का हाथ नहीं होता, आधी आधी बॉडी मिलती है। तो पापा ने उनको उठा उठा के अपने हाथ से अभी तक पता नहीं हज़ारों ही संस्कार कर चुके हैं अपने दोस्तों के साथ। वो भी कोई अकाउंट नंबर नहीं, कोई सोसाइटी नहीं, सिर्फ टचवुड आपको कॉल कर दिया, आपको कॉल कर दिया कि हाँ जी आ जाओ आ जाओ आ जाओ।
My God,
उनको जब मैंने देखा तो घर से संस्कार वैसे मिले, तो वहाँ से एक बचपना सा था, अठारह उन्नीस साल की उम्र थी, सोशल मीडिया का युग शुरू हुआ था।
पहले मैं बता दूं, अभी स्टार्टिंग हुई है और पूरे रोंगटे खड़े हो गए यार।
सीरियसली
पापा की ये जो अच्छाई है ना, आज वो पापा की अच्छाई ये सामने बैठी हुई है।
seriously यार, मतलब अनजान आदमी का संस्कार करना शमशान में जाने में ही आदमी को
और टायर से करना, मैं तो कभी सोच भी नहीं सकती कि टायर किसी बॉडी पर डाल के आप जला सकते हो।
सब सस्ता तरीका है ना दीदी, दो चार सौ में संस्कार हो जाएगा। और सबसे बड़ी बात दीदी, हम सब प्रवासी हैं, प्रवास हम सब हैं।
करेक्ट।
आज मैं मुंबई में बैठा हूँ, मैं भी प्रवासी हूँ।
करेक्ट।
अब मेरे को नहीं पता टचवुड मैंने वापस जाना है कि नहीं जाना। मेरे पापा ये सोच रखते हैं, वो कहते हैं यार क्या हो गया, ऐसे अच्छे कर्म तो करो कि मरने के बाद तुम्हें अग्नि तो मिल जाए। तो वैसे विचारों से मैं बड़ा हुआ हूँ। तो पापा, चाचू, मम्मा, सोसाइटी। तो फिर ये NGO की शुरुआत हुई। सबसे पहले पहला केस जो मैंने अपनी ज़िंदगी में किया था वो भी मेरे को याद है। वो बच्चे के पापा ने, नौ साल का बच्चा था, उसके फादर ने उसके सामने सुसाइड कर लिया रस्सी से। नौ साल का बच्चा पापा को लटका देख रहा तो उसके दिमाग की नस फट गई। पापा तो एक्सपायर हो गए, दिमाग की नस फट गई। उसकी नानी का हमें फ़ोन आया कि डीएमसी में एडमिट है, तो मेरा घर डीएमसी के पास ही है। मैंने स्प्लेंडर उठाया, चला गया। अठारह उन्नीस साल मेरी उम्र है। मैंने कहा हाँ जी रो रहे हैं, हेल्प करो हेल्प करो। मैंने क्या किया, उनकी वीडियो डाल दी फेसबुक पे कि हाँ जी हाँ जी ये पेशेंट है, इनको इतनी ज़रूरत है, तो मैं ना कल यहीं पर मिलूंगा, ये डेट है, आप जिसने जिसने हेल्प करनी आ जाओ, वीडियो शेयर कर दो। वो वीडियो शेयर हो गई। तो अगले दिन दो ढाई लाख रुपए लेके लोग आ गए, ज़रूरत थी पचास हज़ार की। फिर उनको पचास ही दिलवाया, बाकियों के नंबर लिखे, फिर वहाँ से सिलसिला शुरू हुआ। तो अब तक पूरे इंडिया में एक लाख से ज़्यादा लोगों की ऐसे इसी तरीके से हेल्प हो चुकी।
मुझे लगता है यहाँ पे ऑडियंस तो नहीं है, लेकिन घर बैठे जितने भी लोग ये वीडियो देख रहे होंगे ना, उनके मुंह से निकलेगा वाह और गॉड ब्लेस you अनमोल, ये जरूर निकला होगा यार।
Thank you thanks.
एक 26 साल का लड़का पार्टी करता है, फ्रेंड्स बनाता है, घूमता फिरता है, एक सी बिकॉज हेल्प करना, संस्कार, वो एक एक अपनी जगह है, बट क्या वो चीज आप सेक्रीफाइस करते हो?
गर्लफ्रेंड्स होती है, टैटू वैटू होते,
हर्ष भाजी, मैं मानता हूँ कि दुनिया में ना ये जो कुछ भी हो रहा है, पॉडकास्ट है, हमारा मिलना है या दीदी का मिलना है, ये सब ना प्लान्ड है भगवान की वजह से। तो ये भगवान है जो दुनिया चला रहा है और हम सभी को अपनी अपनी ड्यूटी मिली हुई है। जैसे घर गृहस्थी, आपकी घर गृहस्थी, दीदी की, सब सब अपना अपना काम में लगे हुए हैं।
बिल्कुल।
पर हम सबकी ना एक ड्यूटी है, pay back to the society.
हम कहीं ना कहीं वो भूल जाते हैं। आज हर बंदा रो पड़ता है अपने पुराना टाइम याद करके, यार एक टाइम था मैं साइकिल पे था, आज मेरे पास मर्सिडीज है। यार तू मर्सिडीज पे आया, लोगों को क्या पे बैक किया? भगवान ने तेरी सुन ली, तूने घर बड़ा मंदिर बना लिया, भगवान का थैंक यू करने जा रहा है, पर तू वो टाइम याद कर जब तेरे पास कुछ भी नहीं था, और आज जिनके पास कुछ नहीं है, क्या तू उनकी फीलिंग समझ पा रहा है? कई लोग कह देते हैं ना मैं समझ गया, कोई कुछ नहीं समझ सकता।
समझता
जब तक खुद पे नहीं गुजरती ना तब तक इंसान नहीं गुजर सकता। और मेरे को लगता है कि टैटू वाला लड़का, ये सब ना पाजी, ये भी बहुत बड़ा एक कॉन्टेक्स्ट है। जब मैंने सेवा शुरू की थी ना, परमात्मा ने कराई थी, टीम बनी, तो लोगों ने भी मेरे कपड़ों पे, हेयर स्टाइल पे, इसकी बॉडी देख लो, इसको ये देख लो, वो कमेंट्री की।
हाँ कि because लड़का
क्योंकि ना एक जरिया से पहले if you want to be a social worker ना, you should look like a social worker. अगर तुम लग ही नहीं रहे हो सोशल वर्कर, कोई यार फुकरा या ये पैसे, ये तो पैसे ही खाएगा, ਗੁੱਟ ਤੇ ਘੜੀ ਲਾਈ ਫਿਰਦਾ, ਪੰਜਾਹ ਹਜ਼ਾਰ ਦੀ ਆਈਫੋਨ ਰੱਖੀ ਫਿਰਦਾ।
हाँ सही बोल सही बोल रहे हो। हाँ सही बोल रहे हो।
तो वो कॉन्टेक्स्ट तोड़ने में आठ साल लगे ना। अब आज, अब सौ साल बाद कल को कोई बोलेगा कि यार तू तो लगता ही नहीं समाज सेवक, वो यार सौ साल पहला इधर दा अनमोल सर्च करो, कोई नहीं लगता सी। क्योंकि आपको लोग यहाँ पर जज करते हैं कि जैसे भारती दीदी हैं, मेरी वीडियोस डालते हैं, भारती दीदी के बारे में अगर मैं दिल से बात बोलूँ ना, तो जब जब दीदी से बात हुई ना, इन्होंने मेरे से इतनी विदाउट फिल्टर बात की है ना, मेरा दिल बागो बाग हो जाता था यार कि यार मतलब है तो Punjab का ही ना खून, तो इतना दिल से तड़पना इन्होंने, तू मेरी सेवा क्यों नहीं लवांदा, ये पेशेंट है तू लवा।
हम्म, हाँ। हंड्रेड परसेंट
मैं कहा दीदी तुसी फोन कर लिया।
और ऐसा नहीं कि अनमोल कब से जानता और बहुत बड़े बड़े लोगों को जानता, बट वो वीडियो डालता है जिसका मन है सेवा करो, जिसका नहीं है। तो मैं दुबई में थी और मैं एयरपोर्ट पे जा रही थी और सुबह सुबह मैंने ऐसे देखा तो रात को डाली होगी वीडियो, एक छोटी बच्ची थी बस स्टैंड में या स्टेशन में, उसकी मम्मी उसको बिस्किट का पैकेट दे के बाथरूम में बंद करके भाग गई, पता नहीं कहाँ भाग गई, किसके साथ भाग गई। वो बच्ची जब वो पूरा वीडियो था उसको निकालने का, वो रो रही है। मेरे को,
अरे दीदी आप तो फिर इतने अच्छे वो ना ह्यूमन बीइंग।
मैंने हर्ष को भी बोला, मेरे को इतना ऐसा लगा कि क्योंकि मैं माँ बन गई हूँ ना अभी, मेरे को ऐसा लगा कि एक माँ इतनी हद तक कैसे नीचे जा सकती है कि बच्चे को बिस्किट का पैकेट देके लॉक करके बाथरूम में आप निकल गई वो। सो मैं तब से ही मैं पूरे दुबई की फ़्लाइट में सोचती रही कि माँ ऐसी होती, मैं तो ऐसी नहीं हूँ, मेरे को तो एक पल ना अपने बच्चे को देखूँ तो मेरे को कुछ हो जाता है और मेरे को बार बार आई जाए। बट इस बंदे ने, मैंने बोला, मैं क्या मैं इंडिया पहुँचूंगी, मैं फ़ोन करूँगी, प्लीज़ मुझे बताना मैं उस बच्ची के लिए क्या कर सकती हूँ। जब मैंने अनमोल को फ़ोन किया, कोई नहीं दीदी इतनी हेल्प आ गई आप मत करो, वरना कई NGO होते मैम अब कुछ कोई नहीं आ रहा आगे, उसने सच बोल दिया मैडम आ गया पैसा तुसी ना करो, आप किसी और की कर देना। मैंने बोला ठीक है, फिर मैं अगली बार किसी और के लिए करूँ, उसके लिए भी आ गई। मतलब बहुत सारे अच्छे लोग बहुत हैं, बहुत अच्छे लोग। और मुझे लगता है कि ये चीज़ें ना मीडिया के थ्रू या वीडियो के थ्रू बताना चाहिए, क्योंकि कई लोगों को लगता है कि NGO, कुछ NGO ऐसे होते हैं और होते भी हैं। मुझे किसी का डर नहीं, मुझे खुद बहुत सारे मैसेजेस फ़ोन आते हैं, बच्चों की फ़ोटो आती भी नाक पे पाइप लगी ये वो, जब हम उन तक पहुंचना चाहते हैं तो वो फ़ोन ही नहीं उठाते या ज़्यादा सर्च कर लेते हैं वो बात ही नहीं करते हमसे। तो ना विश्वास हट गया है NGO से, हो गया ना, नहीं नहीं ये NGO बेकार है, ये फ्रॉड कर रहे हैं, ऐसे कर रहे हैं।
ज़रूर।
बट अनमोल ने एकदम एकदम मिरर है ये बंदा, नहीं दीदी नहीं चाहिए, आप किसी और की कर देना।
सो, मुझे इतनी खुशी होती है और लोग मैं देखती हूँ कि हेल्प तो ये करते हैं, लेकिन लोगों की जो सोच है और जो वो करते हैं ना, वो भी बताते हैं कि इस हद तक भी गिरते हैं लोग।
बिल्कुल।
बट वो एक लड़का था कार्तिक, वो ठीक है अभी?
वो दीदी अडॉप्ट हो गया, उसको एचआईवी हो गया था। वो बच्चे का ना केस आया हमारे पास, हाथों में पकड़ा हुआ, कंबल में लिपटा हुआ, और उसका चाचा लेके आया हमारे पास, और साथ में दो तीन लेडीज थी उनके गली गवांड में से। तो कहते ये बच्चा बीमार है, इसकी हेल्प कर दो। हमने बच्चा देखा पाजी, पहले तो हिल गए लाइफ में पहली बार इस एक बच्चे के ये हालात देखे। बड़े लोगों के तो यंग के देखे थे कि चलो कीड़े पड़ रहे हैं, ये तो आम देखे थे लोगों के। मैंने कीड़े पड़ते देखे हैं मुंह में, मुंह के अंदर, नाक में, सिर में, हाथ में, हर जगह देखे हैं। कई बार वॉशरूम वाली जगह वाले पे कीड़े पड़े होते हैं लोगों के, क्योंकि रोडों पे पड़े रहते हैं, जख्म हो जाते हैं, ऊपर मक्खियाँ आ जाती हैं, फिर वो मक्खियाँ अंडे दे देती हैं, वो कीड़े बन जाते हैं, ऐसे चलती स्टोरी। तो वो बच्चा आया पाजी, उसके यहाँ पर कीड़े चल रहे हैं, बेचारा बच्चा रो रहा है, शरीर सूखा हुआ है, पैर उसके छाती में। मैं सोचूं इसको हुआ क्या। उसके उन्होंने जब गवांडी ने स्टोरी बताई पाजी, कहते जब इसकी माँ ने इसको जन्म दिया हॉस्पिटल में छोड़ के चली गई, क्योंकि वो इंजेक्शन वो लगाती थी चिट्टे के, आज भी वो बच्चा है, नशा करती थी और बच्चे को बीस हज़ार रुपये में बेचने के लिए तैयार।
अच्छा।
और जो बाप था वो भी चिट्टे के इंजेक्शन लगाता था, जो चाचा लेके आया था वो भी चिट्टे के इंजेक्शन लगाता था। एक दादी की वजह से वो तीन साल का हो गया था, दादी थी घर पे, दादी एक्सपायर हो गई थी छः महीने पहले जब वो हमारे पास आया था। तो घर में रह गए जेंट्स सारे नशे करने वाले, उसको पानी से रखा दो महीने, बच्चे को पानी पिला पिला के रखा घर में, तीनों नशेड़ी थे ना, तो बच्चे के मरने वाले हालात।
पानी
फिर हमने वहाँ पर बच्चे को सरेंडर करवाया, उसका ट्रीटमेंट चला एक महीना। उसके लिए दीदी अगर हम चाहते कम से कम पाजी दो करोड़ रुपए इकट्ठा कर सकते थे। उस बच्चे के साथ इतने इमोशन जुड़े थे ना लोगों के, एक रील तीन मिलियन, एक वीडियो दो मिलियन, लोग रोए, ये बच्चा सारा हमने अडॉप्ट करना है, इस पे दस लाख लगेगा हम लगाएंगे। लोगों को जब जिनका बच्चा नहीं है उनको उसमें दिख रहा था बच्चा, अब किसी का बच्चा नहीं है वो कहता है यार इसको बचाओ, पर फिर भी उस बच्चे के ऊपर सिर्फ तीस चालीस हज़ार लगा, लोगों ने हेल्प की।
उसके लिए तो
तो वो बच्चा पहले महीना हॉस्पिटल रहा, फिर उसको Punjab में ना पिंगलवाड़ा है जो मतलब दुनिया में सबसे पहले जो इंस्पिरेशन, हाँ हाँ जी हाँ जी हाँ जी, हमारे ना एक भगत पूरन सिंह जी थे, तो वो भी बहुत बड़े गुरु, हाँ जी हाँ जी हाँ जी, उन्होंने सबसे पहले Punjab में कह लो या दुनिया में ये जो लोग मेंटली अपसेट होते हैं रोडों पे, उनकी सेवा करनी शुरू की थी।
हाँ जी, हाँ जी, मैंने पता है, अमृतसर Punjab उत्थे अमृतसर ते है ना ओह्दा पिंगलवाड़ा हैगा जिनकी खुद भी टांगे, हाँ सेवा की।
तो वहाँ पे उनका एक बहुत बड़ा आश्रम है अमृतसर में, गुरु हैं, गुरु हैं उनको, मतलब मैं गुरु ऐसे ही लोगों को मानता हूँ।
हमारे गुरु है ये। वाह वाह वाह, यही गुरु है, सही।
वो पिंगलवाड़े में बच्चा है तो मतलब जब मैं अमृतसर जाऊंगी तो मैं मिल सकती हूँ जाके उसको?
हाँ जी हाँ जी, ऑफ कोर्स कोर्स दीदी।
वाह, क्या पढ़ाई वढ़ाई का क्या सीन है भाई उसका?
पढ़ाई का दीदी अभी तो एच आई वी हो गया, प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होगी बॉडी में।
छोटा है वो?
एच आई वी उसकी माँ की वजह से, क्योंकि इंजेक्शन जो स्टीरॉइड्स होते हैं ना इंजेक्शन चिट्टे के, वो एक दूसरे से सिरिंज लगती रहती है, वो हो जाते हैं, बढ़ जाता है, उसकी वजह से बच्चे का क्या कसूर था यार भाजी।
हाँ हाँ, सिरिंज एक दूसरे को, बट वो ठीक हो जाएगा कि नहीं?
ठीक तो है बट अभी मेडिसिन चल रही है, अभी रिकवरी होएगी, हो सकता है आने वाले टाइम में हो जाए। पर स्टार्टिंग में जब ये NGO शुरू की थी ना, मेरे से लोगों ने वीडियो शेयर करने के लिए पैसे मांगे थे, स्टार्स ने, जिनके दस हज़ार फॉलोअर्स हैं। मैं सोच रहा था यार, क्योंकि ना देखो अब मैं आपके पास बैठा हूँ ना, लोग जानते हैं तभी सुन रहे हैं। अगर एक अननोन लड़का यहाँ पर आके बैठ जाए, मैं ये करना चाहता हूँ, कहे तू चल यार पहले कर ले, है ना। तो भारती दीदी वीडियो शेयर कर देते थे ना हमारी, इतना ही बहुत हो जाता था। क्यों? अब भारती दीदी की फैन फॉलोइंग दुनिया में, तो इनके सोचो Punjab के चार इनके फैंस ने देख ली वीडियो, वो सेवा कराए तो भारती दीदी का अपने आप रोल पड़ गया, जरिया बन गए ना ये भी।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
तो ये बहुत बड़ा स्कैंडल है। वो एक एग्जांपल है, मैं आपके चैनल के जरिए बताऊं। सपोज आपने, आपकी फैमिली ने सेवा करनी है पचास हजार रुपये महीना, कि यार अनमोल फिफ्टी थाउजेंड पर मंथ मैं अफोर्ड करती हूँ, बता कहाँ पहुँचाऊँ, मेरे को ट्रांसपेरेंसी चाहिए पूरी। ये बात दिमाग में से निकाल दो सारे कि विश्वास है, यहाँ पर किसी का कोई विश्वास नहीं करना।
यस।
इतनी मेहनत से आप कमा रहे हो यार, सुबह शाम खाना नहीं मिलता, पीछे दीदी महीना बीमार रहे हैं, फ्लाइटें बाहर
हाँ बिल्कुल, बहुत
हाँ कितना
ये वो है ना।
बीमार हो गई थी
तो क्या करो, पचास हज़ार रुपये महीना आपने देना ना, आपको फ़ोन आया कि यार यहाँ ज़रूरत है, अपना लड़का भेजो, वो बोल तेरी हज़ार रुपये दिहाड़ी, ये पकड़ पैसे, वहाँ पर जाके मेरे को वीडियो कॉल करो, मेरे को सबूत भेज, बता किसको क्या ज़रूरत है। अरे भाई इससे अच्छा कोई तरीका नहीं। अब लोग बोलेंगे हमारे पास टाइम नहीं है। यार कोविड में दो साल भगवान ने सबको बिठा दिया, टाइम निकाला ना, हमें वो बीमार कर दे, टाइम निकल गया, हमारा कोई अपना चले जाए तो लोगों की तो जिंदगी निकल जाती है इंतजार में।
राइट राइट,
तो किसी के लिए हमारे गुरुओं ने तो तीन तरह की सेवा का है ना, तन मन और धन। मन दिल से, तन शरीर से, धन पैसों से। आज हमारे पास क्या है, सिर्फ धन। यार अनमोल खाता नंबर बोल, पैसे डाल दूं, मेरे पास आने का टाइम नहीं है। फिर मेरे पास भी टाइम नहीं है ना कि मैं करोड़ों रुपए खातों में इकट्ठा कर लूं, कर को मेरी नीयत भी बिगड़ जाए।
सही बात है, सही बात।
इंसान हूं, मेरा भी दिल करता है कि यार करोड़ रुपए खाते च आ गया, की परवाह की है।
बट ऐसा होता है कि मतलब किसी ने एक वीडियो देखा और वो वीडियो के हम कभी कभी देखते दो चार मिलियन होते हैं मिनिमम, अगर एक मिलियन दस लाख लोगों ने देखा है तो आपके हिसाब से कितने लोग मदद करते होंगे?
नाइन्टी नाइन परसेंट यही हो रहा है यार। पाजी आप छोटी एग्जांपल लगा लो, अब आप दीदी अमृतसर से, तो अमृतसर के लिए आपका दर्द है एक हर बंदे का ना, मेरे को लगता है जहां से उसने जन्म लिया ना, उस जगह को पे बैक जरूर करना चाहिए।
मैं। बहुत प्यार होता है सच में।
मैं मैं लुधियाना से जन्मा हूँ ना, तो मेरे को लगता है मेरे लुधियाना में कोई मरीज ना रहे पैसों के बिना, है ना।
हाँ
तो दीदी भी चाहते हैं कि मेरे अमृतसर में नहीं रहे, आप कहोगे मेरे शहर में ना रहे। तो अगर हम सब हम अपने शहरों को अडॉप्ट करना चाहते हैं तो सेवा करने के लिए दूसरे शहरों में क्यों भाग रहे हैं?
वाह, कितनी अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है।
कितनी अच्छी बात है क्या आपने,
मैंने शायद ही जिंदगी में कभी सुनी हो कि हम जहाँ जहाँ से, अगर हम अपने ही शहरों को अडॉप्ट कर लेना बस, उफ।
अब तेरह हजार पिंड है Punjab में, तेरह हजार पिंड है, तेरह करोड़ एनआरआई बाहर गए होंगे। क्या एक पिंड में से दस एनआरआई इकट्ठे हो गए कि पिंड नहीं अडॉप्ट कर सकते?
आराम से यार,
मैं कह रहा हूं जितना दान Punjab में होता है ना, मैं आपके चैनल बोल रहा हूँ, कहीं नहीं हो सकता यार।
वो तो है।
पाजी जितनी डोनेशन ये कर सकते हैं ना, आप कभी भी सोशल मीडिया पे देखना ना, सबसे पहले आपको पंजाबी सिख भाई सब नजर आएंगे कि यार वाह यार।
और मैंने देखा है कि इतने हमारे सरदार भाई नंगे पांव रोटियां दे रहे, कोई पानी में घुस रहा है, मतलब ऐसे लग रहा है कि अपने परिवार की सेवा कर रहे हैं। उनका जो जज्बा दिखता है ना, लगता है कि अपने बच्चे को खाना दे रहे हैं, चाहे वो किसी और का बच्चा है।
यहाँ पर ना हर्ष पाजी मैनेजमेंट की कमी है सारी, कुछ नहीं है। ये NGO चलाना, ये सब मैनेजमेंट की कमी है। अगर मैनेजमेंट हो जाए ना, किसको कितनी जरूरत है। अब किसी को जरूरत, हम बात कर रहे थे, किसी को जरूरत पचास हजार की है, उसके खाते में पचास लाख डाल दिया लोगों ने, तो वो भी गलत है।
ऐसा कभी हुआ है किसी को आपने मतलब आपने उन, आप डायरेक्ट बंदा मिलवा देते हो, फॉर एग्जांपल मैं मदद मांगने वाला हूँ, ये मदद करने वाली है, तो हम दोनों को मिला दिया।
बिल्कुल बिल्कुल।
अब मुझे ज़रूरत है दस रुपये की, लेकिन इसने मुझे दे दिया पचास रुपया, या इस, मैंने इससे ही मांग लिया पचास रुपया, तो उसको कैसे करते हो?
हम्म।
ऐसा कभी हुआ है?
वो वो सारी बात मैनेजमेंट की आ गई। जब भी हमारे पास कोई केस आता है ना, पहली बात तो हम उसका अकाउंट नंबर नहीं सोशल मीडिया पे डालते, क्योंकि हमें पता है कि अकाउंट नंबर में जो सोशल मीडिया पे चीज़ है ना, वायरल होनी हमारे हाथ नहीं है,
करेक्ट,
हम्म।
रुकनी उसको। अब आप कोई वीडियो वायरल कर दो, कल को बोलो उसको रोक के दिखाओ, रोक ही नहीं सकते, वायरल तो कर दी।
हाँ, हाँ।
आग, आग की तरफ है।
कई बार क्या होता है पाजी, पेशेंट को मरे दो दो साल हो जाते हैं, उसकी दो साल बाद वीडियो फेसबुक पे फिर चल जाती है। मैं देख के हंस रहा होता हूँ, मैं कहा यार यार ये पेशेंट मर गया है यार, I swear.
तो कभी झूठ बोल के आपको
झूठ बोलने वाले तो रोज सौ में से चालीस केस हैं रोज, रो, सब कुछ दीदी।
अच्छा, रोते भी हैं।
वो बताया नहीं आपको संस्कार वाली कहानी?
संस्कार वाले एक बार बताइए प्लीज।
हाँ, एक बंदे का फोन आया कि जी हमारे गली में किसी की डेथ हो गई, संस्कार करना है, तो हमारे वेरिफिकेशन करती टीम, हमने कहा कौन है, उसने आधार कार्ड भेज दिया। और झूठ बोलने वाले का कॉन्फिडेंस लेवल इतना बड़ा, आप डर जाओगे कि यार कहीं मैं गलत तो नहीं कर रहा,
हाँ, कि किसी का
हाँ।
कि क्योंकि क्योंकि ये ये चीज़ है ना, जो हॉस्पिटल में बच्चे एडमिट है, जैसे आपको वीडियो आ गई, सोचो आप Punjab में हो, मैं चलो दीदी आपको ये नेशनल टीवी पे एक भाई से वादा करता हूँ कि Punjab में कोई पेशेंट आता है आपके पास, दस मिनट में इंक्वायरी हो जाएगी पूरे Punjab में कि हाँ अनमोल ये मेरे यहाँ पर पेशेंट आया, मेरे को मैं पैसे भेज दूंगी, मेरे को बस वेरीफाई करके दे दे, आपको दस मिनट में बता दूंगा कि क्या स्टोरी है इसकी, तो आपकी सेवा भेज दो, उनको भेज दो डायरेक्ट।
बंदा मरा है और मैं इतनी ज्यादा,
पर अगर आपका केस ही वेरीफाइड ना हुआ तो क्या भेजोगे? तो वो संस्कार आया, एक किसी डेथ होगी, उसके पास लकड़ों के लिए संस्कार के लिए पैसे नहीं है, उन्होंने कहा कोई बात नहीं, हेल्प करेंगे। हमने फ़ोन किया, आधार कार्ड भेजो जिसकी डेथ होगी, भेज दिया। उसने वीडियोस फोटोज़ भी भेज दी। वो फोटो में ना नंबर आ गया एम एच एंबुलेंस का, महाराष्ट्र का, शक हो गया। मैंने कहा ऐसे करो, मैं आपके घर ही आ रहा हूँ, आप एड्रेस भेजो, ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਹੈਲਪ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਬੰਦਾ ਮਰਿਆ ਪਿਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦੀ ਪਈਆਂ। ਲੋਕ ਇਮੋਸ਼ਨਲ ਫਿਰ तुम्हें वो करते हैं हिट ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਹੈਲਪ ਹੋਣੀ, ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਾਗਲ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਇੱਕ ਤੁਸੀਂ ਇੰਨਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਵਾਲ ਜਵਾਬ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ। हमें आदत है सुनने की, गाली भी दे के जाते हैं लोग, हमें बड़ी गालियाँ देते हैं, ਤੁਸੀਂ ਇੱਦਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਉੱਦਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਵੀਡੀਓ ਪਾਉਣ ਜੋਗੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਡਰਾਮੇਬਾਜ਼ੀ ਕਰਨ ਜੋਗੇ ਹੋ। अब भगवान का रूप है, कोई बेचारा मेंटली अपसेट है, भगवान का बच्चा चपेड़े भी मार गया, कोई बात नहीं, भगवान ही है। तो हम उसके घर पहुंच गए जिसका संस्कार होना था। घर पहुंचे, वहां पर कोई है ही नहीं, किसी की डेथ ही नहीं हुई। वो बंदे ने हमें ब्लॉक कर दिया और उसकी गवांडियों से बात की कि कोई किसी की डेथ हुई है, कहते किसी की डेथ नहीं हुई। तो किस लेवल से लोग गिर जाते हैं।
तो मतलब वो पैसे खाना चाहता था।
वो, वो किस्सा भी बताइए। हाँ, वो पैसे खाना
हाँ दीदी, बताया ना आपको कि पैसा कमाने के लोग हर हद तक गिर रहे हैं।
किसी को ज़्यादा जब पैसे मिल जाते हैं मदद से ज़्यादा, तो क्या वो लोग किसी की मदद करते हैं या उनके साथ कभी आपका कोई इंटरेक्शन हुआ है?
एक दुनिया में पैसा चीज़ वो है जो जिसके पास चली जाए वो वापस आनी बड़ी मुश्किल है।
हाँ।
तो वो पेशेंट्स भी जो होते हैं, चाहे नीडी होते हैं, पर नीडी के साथ साथ ना ग्रीडी भी हो जाते हैं, क्योंकि बहुत से लोगों के घर में जो शराबों ने, शराब ने बेड़ा गर्क किया हुआ, बहुत घर में Punjab के लोगों के ख़राब हो गई शराब की वजह से ना, क्योंकि शराब पी के ख़त्म कर दिया, बच्चे पालने के लिए वो बेचारी माँ है, वो घरों का काम कर रही है। तो हम क्या करते हैं, पेशेंट के हाथों में पैसे दिलवा के ना कोशिश करते हैं कि सारे डिपॉजिट करवा दें हॉस्पिटल में, साथों साथ। अगर पेशेंट को दे देते हैं कि तू जाके करवा ले, तो कई बोल देते हैं गिर गए, कई बोल देते हैं चोरी हो गए, होते नहीं है। एक बार हमने ये भी लेडी पकड़ी, ये भी बताता हूँ इसके बाद।
अच्छा।
तो वो बच्ची का केस आया, हम उसके घर गए, इंक्वायरी की, बड़ा जेन्युइन केस। मैंने वीडियो डाली फेसबुक पे, पढ़ी आज भी, कि आपकी सारा खर्चा ए टू जेड मैं करूंगा, हमारी NGO, आपने कहीं कुछ नहीं करना, बड़ा जेन्युइन केस है, बड़ी प्यारी सी बच्ची ये वो, हम जाए। उसके बाद ना उन्होंने किसी चैनल से इंटरव्यू कर दी और उसके ऊपर डाल दिया अकाउंट नंबर, तो वीडियो चली गई मिलियंस में, और उनके खाते में आ गया बीस लाख रुपए।
ओह।
अब मुझे पता लग गया, मैंने बुला लिया, मैंने अकाउंट चेक किया तो लोगों के मैसेजेस ही मैसेजेस, कोई पचास हज़ार डाल रहा है, कोई बीस हज़ार डाल रहा है, कोई लाख डाल रहा है, और वो डालते ही रहेंगे अब, क्योंकि जब एक पेशेंट इमोशनली डोनर के साथ टच हो गया ना, जैसे मैंने आपको पेशेंट का नंबर दे दिया सीधा, पेशेंट को पता लग गया कि ये भारती जी हैं।
हाँ।
भारती जी के पास इतना टाइम नहीं है कि वो तेरी स्टोरी सुने कि मैं परेशान, कितनी कितनी जरूरत है, ग्यारह हज़ार चल उठा, बीस हज़ार चल उठा, वैसे हर्ष जी ने यार तू उठा, तो वो इमोशनल कैश होते हैं बाद में, ये जो चलता है।
करेक्ट। ओ, ओ, ओके।
हाँ, बड़े अच्छे लोग भी हैं जो वहां पर पाँच सौ रुपये भी फालतू लेके राजी नहीं है कि दान का पैसा है, हमने नहीं लेना, निकलता बड़ा मुश्किल है, फालतू दान नहीं लेना।
हाँ,
बहुत सही बात कही,
बड़ा पाजी
निकलता बड़ा मुश्किल,
निकलता बहुत मुश्किल है।
आज मैं करोड़ों रुपए इकट्ठे कर लूं, मेरे पास बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि जवानी है यार, कर लो दो चार करोड़ रुपए इकट्ठा, पर निकालना कहाँ है, भुगतना कहाँ है, फिर कर्मा की बातें कहाँ करूंगा।
हाँ।
बात तो सही है।
तो ऐसे लोग करते हैं।
तो, तो उस, उसको फिर आपने बुलाया।
बुलाया, बुला के पूरा पूछा क्या सिस्टम, इधर से मैंने वीडियो बनाई, फिर समझाया कि आपके पास इतने पैसे आ गए हैं, हमारे पास पेशेंट बहुत हैं और भी बेटियां की हेल्प कर दो, ये तो हमारी बेटी के लिए आए हैं, हमने अपनी बेटी की शादी नहीं करनी कल को, जो अभी बारह तेरह साल की बच्ची है, अभी शादी करनी, कोई पैसा नहीं, कहते हम अपने आप करवा लेंगे इलाज।
हम्म।
पचास हज़ार का इलाज था वो भी, तो आप सोचो हमारा बड़प्पन, हमने सोचा हमने आपसे वादा किया था पचास साठ हज़ार का, वो भी हम लगाएंगे, आप रखो बीस लाख, वो भी आपके कर्म है, क्योंकि वो भी तो भगवान ने ही करवाया ना, वीडियो वायरल हुई, लोगों ने डाले, हम क्यों कर्म खराब करें, हमने वादा किया था करवाएंगे, करवाए रहे।
वाह। हाँ,
ओह।
वो बीस लाख, वो लोगों को नसीहत है कि जब लहर चलती है ना तो लहर में ये लोगों का जो मिसयूज हो जाता है।
आज की तारीख में मदद बहुत लोग करना चाहते हैं, लेकिन इस मुद्दे को भी लाना बड़ा ज़रूरी है कि मदद करने के बाद भी लालच एक ऐसी चीज़ है जो एक ज़रूरतमंद इंसान को लालची बना के फिर एक गुनहगार बना देती है कि भैया ये पैसे मैं झूठ बोल के ले लूँ या ऐसे ले लूँ।
पैसा आ जाए तो इंसानियत खत्म। जैसे उनकी बेटी का वीडियो डाला तो दुनिया ने उनकी बेटी को अपनी बेटी समझ के हेल्प भेजी, बट जब उनके पास पैसा आ गया तो उन्होंने किसी बेटी की हेल्प नहीं की।
हाँ, वो तो माँ सारी दुनिया की है, मेरा बच्चा रो रहा है, मेरा बच्चा बीमार है, माँ रोने लग गई, माँ किसी और के बच्चे को भी रोए ना, फिर क्या हुआ, जैसे वो बच्चा है वैसे ही वो बच्चा है, क्या हो गया, वो मेरे घर में जन्म ले लिया उसने, बच्चों को क्या कसूर है कि वो एक अमीर घर में है, एक झुग्गी में है, यार बच्चों का क्या कसूर है।
हाँ हाँ।
बच्चा तो पैदा ही हुआ है बस,
हाँ, अब हमारे पास कई बार एक बच्चा आया दीदी पाजी हफ्ता पहले, उसकी उंगलियां भी आधी हैं, ये भी आधा है, पैर के पंजे चारों आधे हैं। अब डॉक्टर ने चारों हाथ पैर काटने के लिए बोल दिया, एक बेटी है, अभी होएगी कम से कम चार पाँच महीनों की,
कैसे हुआ ये उसको?
बाय बर्थ जेनेटिक प्रॉब्लम होगी, बाय बर्थ बच्चों को किडनीज डैमेज निकलती हैं, कैंसर निकलता है, बड़ा कुछ होता है।
तो बच्चे भी काट दिए उन्होंने।
हाँ, दो भी हाथ की कट चुकी हैं, अभी आगे लेग्स का ऑपरेशन होना है, पच्चीस हज़ार का एक ऑपरेशन है, तो लाख रुपए का खर्चा है, वो भी डोनर्स ने अडॉप्ट किया हुआ है।
सो ये जो बच्चे की आप कहानी बता रहे थे जिसको बाथरूम में मम्मी बंद करके रखी थी, उसकी ज़रा कहानी प्लीज़।
जी। ये ना ऐसी केसेस ना पाजी Punjab में बहुत ज़्यादा हैं, और इसके ज़रिए मैं लोगों को अवेयर करना भी चाहता हूँ। जब भी कोई 18 साल से नीचे बच्चा आपको दिख जाए, सरकारें ना हमारी काम बहुत करती हैं, लोगों को नॉलेज नहीं है, गाइडेंस नहीं है। और अगर सही गाइडेंस हो जाए ना हर्ष पाजी, अब ये पहला पॉडकास्ट है NGO के ऊपर है।
जी जी।
अब हम Punjab में क्या करते हैं, लोगों को गाइडेंस बहुत देते हैं। और वो जो बच्ची की आप बात कर रहे हो बठिंडे वाली, वो बठिंडा बस स्टैंड में कोई बच्ची को बिस्कुट दे गया अंदर, उसकी माँ थी कि दादी थी कि कौन थी, लॉक लगा के चला गया। और जो ऐसे बच्चे होते हैं अठारह साल से नीचे, उनको गवर्नमेंट की एक सोसाइटी है C W C, children welfare society, तो वो अडॉप्ट कर लेती है।
okay okay,
वो थोड़ा सा ना पुलिस वाला थोड़ा चक्कर होता है तो लोग डर जाते हैं कि यार कुछ नहीं होता, अगर आप अच्छा काम कर रहे हो ना, दो चार गलत कुछ आपको झेलना भी पड़ता है ना, तो वो भी आपके अच्छे के लिए हो रहा है। कहते हैं ना कि बुरे इंसान, अगर अच्छे इंसान के साथ कुछ बुरा भी हो रहा है तो उसके अच्छे के लिए ही हो रहा है।
सही बात है, सही बात। हाँ,
तो लोग डर जाते हैं, हाय रोड पे एक्सीडेंट हो गया, हमने नहीं उठाना। यार आप इतना कर्म खराब कर रहे हो।
हाँ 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 हाँ, लोग ऐसे देख के चल जाते हैं कि नहीं नहीं यार पुलिस केस आएगा, पुलिस पूछेगी।
आप सोचो, मेरे भी अभी रोंगटे खड़े हो गए, मेरा बाप रोड पे पड़ा हुआ एक्सीडेंट पे, कोई उठाए ना, तो मैं किस नजर से देखूंगा लोगों को, मैं काट दूंगा नजरों से कि तुम्हारा बाप हो ये, यार किसी किसी को समझ, लोग कहते हैं ये हो जाएगा।
बात तो सही है,
असल में ना लोगों को बहुत पुरानी बात मिली हुई है, पहले होता होगा भैया ऐसे, अब नहीं होता।
होता होगा, करेक्ट,
अब हमारे अब रोज मेडिकल केसेस हैं, अब हम भी रोज ऐसे डरे कि यार इसको कुछ हो गया, कलेश पड़ जाएगा। यार वो तो देख रहा है, कलेश पड़ भी जाएगा, दो चार पंगे पड़ भी जाएंगे, किसी की जान तो बचेगी, है ना।
बात तो सही है,
तो लोगों को कभी भी हेल्प करने के लिए सोचना नहीं चाहिए। और दुआओं की जरूरत सबको है, हर बंदे को पूछ लो परेशान है, और परेशानी का सोल्यूशन क्या है, दुआएं।
राइट, हाँ
वो ले नहीं रहे, पैसा कमाते जा रहे हैं, वो और परेशानी खरीद रहे हैं। ब्लेसिंग्स का जो हमारा झोला है ना, जो हमारा टैची सबका ब्लेसिंग्स का, वो सबका खाली पड़ा है। जो ओवरलोडेड चाहिए, ओवरलोडेड क्या है पैसों का।
करेक्ट।
मैं आपको एक कहानी बात बताता हूँ। एक लड़की 24 साल की दीदी, काजल नाम था शायद उसका, नाम कंफर्म नहीं है। तो उसके ना चूल्हे डैमेज हो गए दोनों, किसी प्रॉब्लम से दोनों चूल्हे डैमेज हो गए, बेड पे आ गई।
अच्छा।
तो डॉक्टर ने 5 लाख रुपए मांग लिया चूल्हों के ऑपरेशन का। प्रवासी बेचारे थे, उसके पापा दे नहीं पा रहे थे, दिहाड़ी करते थे। वो 2 साल यही सोच सोच के निकाल दिया कि 5 लाख कहाँ से आएगा, 5 लाख कहाँ से आएगा। 2 साल बाद ना वो हमारे पास आ गए कि किसी ने बताया हमारी हेल्प करो। एक ना आयुष्मान कार्ड होता है जो इंडिया में बनता है बिलो पॉवर्टी लाइन लोगों का, आयुष्मान कार्ड स्कीम, उसको ब्लू कार्ड भी बोलते हैं, आयुष्मान कार्ड भी बोलते हैं।
ओ
उसको मोस्टली प्राइवेट हॉस्पिटल्स वाले जो डॉक्टर होते हैं ना, उसको फेंक देते हैं कि ये नहीं चलता, वो नहीं चलता, ये नहीं चलता। Punjab में अभी पीछे वो ना प्राइवेट हॉस्पिटल्स में चलना बंद हो गया, कोई सरकारों का रौला है। हमने उनसे पूछा वो है, कहते हैं। हमने बोला वो दिखाओ भैया, वो मैं ऑन कैमरा बोल रहा हूँ, उनके दोनों बच्ची बच्ची के चूल्हों का ऑपरेशन फ्री हो गया Punjab से वो कार्ड के ऊपर। मैंने कहा ये क्यों नहीं चला? कहता किसी ने बताया ही नहीं, नॉलेज ही नहीं, गाइडेंस ही नहीं। हमने सिर्फ उनके एम्बुलेंस करवाई लुधियाना से फरीदकोट, फरीदकोट मेडिकल, वहां से उस बच्ची के दोनों चूल्हे ठीक हो गए। वो बच्ची स्कूल पढ़ा रही है यार। अब एक गाइडेंस, सलाह, अब लोगों के पास यही टाइम नहीं है।
क्या बात है यार,
अब बताओ इंडिया में आप बताओ कोई NGO जो लोगों को रोज मिलती है, टाइम ही नहीं देती। अगर आप लोगों से फंडिंग ले रहे हो, चाहे अपनी सैलरी भी ले रहे हो, NGO में लोग सैलरी भी लेते हैं, फंडिंग भी करते हैं, पर लोगों को टाइम तो दो। अब मैं इतनी बड़ी बड़ी बातें बोल रहा हूँ, किसी ने बोला हो Punjab में यार हमें हेल्प चाहिए, हम अनमोल को कैसे मिले, वो तो नहीं जी मिलता जी, उसके तो पास तो सिक्योरिटी है, उसके पास तो बाउंसर्स हैं।
करेक्ट।
हाँ हाँ।
अरे रोड पे बैठे हैं हम रोज, बारिश में, धुंध में, गर्मी में, दिवाली वाले दिन, मेरी दिवाली की घर की पूजा वहाँ नहीं होती, NGO में होती है, क्योंकि मेरे लिए भगवान का घर वही है कि Punjab में 365 डेज मेडिकल प्रॉब्लम के रिलेटेड कोई भी हमारे पास आ जाए, हम खाली हाथ नहीं जाने देंगे, भगवान की कृपा है।
ओ वाह।
चलो अब एक डीएमसी में मैं जब बैठता था ना 5-6 साल पहले, एक वहाँ के ना Punjab के बहुत मशहूर शहर है, तो उनका ना चावल का शैलर था, चावल का काम था उनका, तो उनका एक ही बेटा जवान, तो हमारे जिनके एक ही बच्चा, तो बड़ी गाड़ी, एक्सीडेंट हो गया, डीएमसी बच्चा एडमिट हो गया, सीरियस, डॉक्टर बोल रहे हैं कि बड़े कम चांस है बचने के। वो एक अंकल थे, सेठ थे Punjab के, तो उनको किसी ने बोला तुम अनमोल के पास जाओ, तो वो आगे रो रहे थे, आंखें चार पांच लोग, कहते अनमोल तू है? मैं कहा हाँ जी। कहते कितने पैसे लेंगा मेरा मुंडा बचा। मैं नर्वस हो गया, मैं कहा जी पैसे लेंगा मुंडा बचा की होया? फिर मेरे को उन्होंने बताया कि ऐसे ऐसे इनका बेटा सीरियस है, तो उसके लिए दुआ करनी है। भाजी उन्होंने कोई मंदिर, कोई गुरुद्वारा, कोई बंदा, उनको कोई बोलता था ना कि इस टेबल पे जाके खड़े जाओ, वहाँ से दुआ मिल रही, भाई वो चल जाता था बेचारा, बेटा बचा नहीं उनका। एक बच्ची आई 8 साल की, कहती हम गुच्ची के एलवी के बैग्स भी तो लेते हैं इतने महंगे महंगे, हम इनकी हेल्प नहीं कर सकते। पर्सपेक्टिव देखो बच्चों का कि यार चल क्या हो गया आज पार्टी नहीं करेंगे, मैं माहौल यही रखूंगा, नहीं वो थोड़ा दी, दीदी हम आपको रोते नहीं देख सकते।
हाँ, नहीं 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 नहीं। <laughs>
क्योंकि मैं भी नहीं नहीं मैं भी उसी मिट्टी और पानी से जुड़ी हूँ ना जहाँ से ये है, तो शायद ऐसा लगता है कि वही, ऐसे लगता है कि दुख बहुत है।
मैं नहीं बताऊंगा, मैं नहीं बताऊंगा। मैं आपका नाम सुन के दीदी खुश हो जाता हूँ, आप रो रहे हो।
<laughs>
<laughs> आपको देख के बता, आपकी सबसे खूबसूरत बात है कि आप भूले नहीं हो अपने पिछोकड़ को,
मैं मेरे को ऐसे लगता है मैं गलत पॉडकास्ट में बैठ गई हूँ।
<laughs> आप भूले नहीं हो, तो आप जुड़े रहते हो ना। तो मेरे को आपका चाह इतना ही है कि यार चलो बॉम्बे में हमारे भाई बहन बैठे हैं यार, वो तेरी सपोर्ट कर।
हाँ। और अनमोल ऐसा नहीं कि मतलब मैं जुड़ी नहीं रहती, मैं पैसे में मैं भी पागल हो जाती, मुझे जोड़ने वाला मेरा बंदा मेरे साथ है।
वाह यार वाह,
मैं कभी किसी पे भड़क भी जाती हूँ ना, वो उसका उसको देख तो सही, माफ़ कर दे उसको, ये मुझे बोलता माफ़ कर दे उन्होंने। और मैं जिनसे थोड़ा गुस्सा भी थी ना, मैंने सच में अनमोल मैं माफ़ करता उन्होंने, जिन्होंने मेरे नाल चीटिंग भी की ना, मेरे पैसे खाधे या मैनू दसिया नहीं, ये मैनू कहता किससे लड़ रही है वो, वो देख कहाँ पे, तू कहाँ, माफ़ कर दे उन्होंने।
वाह यार, The best है।
माफ़ करता मैं सारिਆਂ नूं माफ़ करता।
मेरा यही मानना है कि यार ज़िंदगी में अगर भगवान ने आप पे थोड़ा सा हाथ रखा है ना, तो उस हाथ की आप कदर करो। उस हाथ पे आप अगर बदतमीज़ हो जाओगे या ईगो रखोगे या एटीट्यूड रखोगे, भाई एक सिंपल लॉजिक है कि एक सीईओ को गाली दो और एक वॉचमैन को गाली दो, वॉचमैन को कम गुस्सा आएगा, सीईओ को ज़्यादा आएगा, क्योंकि उसको लगता है कि नहीं यार मुझे गाली दे कैसे दी, मैं तो इतना बड़ा आदमी हूँ।
हम्म,
और आप ही को गाली पड़ेगी, बहुत पड़ेगी आप ही को गाली, क्योंकि आपको खानी नहीं है, आप एक्सेप्ट नहीं कर रहे हो।
कितनी डीप बात है। हम्म, बिल्कुल सही।
एवरीथिंग, दर्द, खुशी, गुस्सा, each and everything, I think अगर आप एक्सेप्ट कर लोगे लाइफ में तो बहुत सहूलियत हो जाती है।
ठीक है।
अरे नहीं नहीं भैया, आप तो मैं बता तो रहा हूँ बार बार ना, हम Punjab बैठे हैं, आप मुंबई बैठे हो, बड़े सेलिब्रिटीज हमारी वीडियोस देखते होंगे, इग्नोर कर देते होंगे, उनको नहीं टाइम लगता होगा, आप रियल हो। अगर ये दीदी कुछ फील करते हैं, मेरे को दो मिनट की रिकॉर्डिंग डाल देते हैं यार। मैं कहा यार दीदी ठीक ने। मेरी मम्मा से बात की तो मेरी मम्मा कहती है यार ये भारती इदां दी है, तुसी तुसी टीवी शो ते भी ऐं चलो, हमारी फैमिलीज इन्वॉल्व है आपके साथ।
<laughs>
क्योंकि जब मैंने बात करवाई तो इतना इन्होंने मेरे को बात बोली कि यार अनमोल ਲੱਖਾਂ ਰੁਪਏ ਅਸੀਂ ਰੋਜ਼ ਦੇ ਕਮਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇੱਥੇ, ਤੇ ਕੀ ਹੋ ਜਾਊਗਾ ਥੋੜਾ ਦੇ ਦਾਂਗੇ। ਪੈਸੇ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਵੈਸੇ ਨਹੀਂ ਬੋਲਤਾ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਯਾਰ ਉਹ ਇੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਖਰਚੇ ਨਿਕਲੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਰੋਈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਲੋਕ, 5000 ਤੋਂ 50 ਕਰੋੜ ਰੁਪਏ ਦੇਣ ਲੱਗ ਗਏ, ਰੋਈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ।
हाँ हाँ हाँ
ये दीदी शुक्र है हर टाइम कितना कुछ हो रहा है, तू मेरे बता मैं क्या करूं Punjab के लिए, ये बहुत बड़ी बात है।
पर इसने कभी सेवा नहीं ली।
एक बंदा परसों बेचारा 100 किलोमीटर दूर बस से कहता मैंने 5000 रुपया महीना मेरी पहली सैलरी आई है, सारी डोनेट। मैं कहा हमारे गुरुओं ने तो 10वां हिस्सा देने के लिए बोला है। कहता पाजी मेरे से देखा नहीं जाता वीडियोस में यार, लोग इतना परेशान है। कहता मैं तो फिर चलो मेरे हाथ पैर सही, पाँच हज़ार पाँच हज़ार दे गया। छोटे छोटे पाजी यार रिक्शे वाले, मेरी मतलब फेसबुक यूट्यूब पे हजारों वीडियोस हैं, इतना कंटेंट है मेरे पास, मेरे पास डालने के लिए। वो लोग कहते हैं कि यार हाँ जी 10 मिनट पहले वीडियो देखी फिर आ गई, पर मैं क्या करूँ, स्टोरीज इतनी।
प्लीज डालो डालो, क्योंकि लोग ना बुरे लोगों की वीडियो बहुत डालते हैं, लेकिन अच्छे भी लोग हैं जिनको देख के हम भी अच्छे बन सकते हैं।
हम्म और वो मतलब बच्चे छोटे छोटे पाजी गुलके जोड़ते हैं, एक एक रुपया जोड़ के, रिक्शे वाले।
डालो भाई। मैंने देखा एक छोटी सी पाँच छह साल की बच्ची इतनी बड़ी अपनी गुल्लक लेके आई, उससे उठाई भी नहीं जा रही, फिर भी वो किसी की हेल्प, फिर उन्होंने पकड़ा कि तुम अपनी गुल्लक खुद पकड़ो, वो पकड़ के इसके साथ चल रही है और उसको दे रही है बच्चे को।
हाँ किसकी हेल्प करो। और पाजी इससे ना बच्चों की परवरिश कहाँ जा रही है सोचो।
सोच देखो उसकी बदल रही है बच्चे की।
हाँ, क्योंकि
जमते ही बच्चों को दे दो आईफोन, बेटा ये देख सिस्टम, वो फिर बड़ा होकर वही देखेगा, बाप माँ को नहीं देखेगा।
सही बात,
उसको दिखाओ कि यू आर ब्लेस्ड, वो बच्चे देख, वो माँ बाप देख, तो माइंड बढ़ेगा पाजी।
उसको वो तो पता चले।
वैसे अब लोग वहां पर बच्चों को साइंस सिटी नहीं लेके जाते थे हमारे Punjab से घूमने कि चलो घूमने लेके जाते
करेक्ट करेक्ट
हाँ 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 हाँ।
करेक्ट।
हैं, वही वहां लेके आते हैं, ये देखो बच्चे छोटे छोटे बच्चे बेचारे माँ बाप। अब मेरे को तो एक बात नहीं जिंदगी की पाजी समझ आती है, आप भी समझाओ। लोग अपनी सारी जिंदगी बच्चों को बनाने में लगा देते हैं, कल को वही बच्चे बड़े होकर छोड़ देते हैं माँ बाप को। मैंने वहां पर देखे बच्चे, माँ बाप मेरे पास जहर की गोलियां मांगते हैं आके, हमें मरवा दो, टीका लगवा दो, जवान लड़का था पूछता नहीं है, लड़की की शादी हो गई या बच्चे नहीं है या नशे करते हैं, इतना बुरा हाल है ना।
ओ हो हो हो।
और मैं अब आप बात कर रहे थे, आपका 1.5 साल से मौका नहीं लगा सेवा करने का, अब लगेगा। बहुत बड़ी खुशखबरी है कि एक जरिया फाउंडेशन के अब हम जगह लेने जा रहे हैं लुधियाना,
क्या बात है, क्या बात।
वाह।
तो वो जगह बन, अभी हम कर रहे हैं हवा में काम, कोई लोकेशन नहीं है और मिलने का टाइम है शाम का, तो कुछ लोग जो हेल्प करने वाले हैं और लेने वाले हैं वो सुबह मिलना चाहते हैं, शाम को 7 से 9 मिलते हैं, क्योंकि हम सारे हैं कारोबार वाले, फैक्ट्रियाँ वाले, पार्ट टाइम हम करते हैं, फुल टाइम तो कर नहीं सकते, फिर घर कैसे चलेगा।
हाँ हाँ, करेक्ट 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 करेक्ट।
शाम को अब क्या कर रहे हैं, जगह लेके NGO की प्रॉपर लुधियाना में, तो वहाँ पे बनाएंगे बिल्डिंग, वहाँ पे एक वॉल पे लिखेंगे सारे खर्चे कि पाजी ये खर्चे हैं, ये सारा सिस्टम है, आप आए कि I want to adopt this, ये मैं डॉक्टर की सैलरी तुम्हारी मैं दूंगा, चलो ट्रांसपेरेंसी दो, ये बच्चे के डायलिसिस मैं करवाऊंगा, चलो दो, यही तरीके से भगवान ने चाहे तो पूरे इंडिया में ऐसे ही काम करेंगे, एक जरिया फाउंडेशन।
वाह,
पाजी अब ना एक जरिया फाउंडेशन के मेंबर्स बना रहे हैं हम, वो बात रहेगी। तो मेंबर बना के ना, जैसे आपको बताया कि वो जगह बन रही है, तो वो जगह भी हमें लोगों ने लेके दी है। चौदह पंद्रह सौ गज जगह ले दी Punjab में लोगों ने, एन आर आईज ने। मैंने सपने में भी दीदी सौ गज जगह नहीं सोची थी। मैं ना पाजी हॉस्पिटल के बाहर बैठता था, आठ साल में मैंने दस हॉस्पिटल बदले हैं। कभी किसी हॉस्पिटल के पास बाहर बैठना, वो हॉस्पिटल ने डेड बॉडी नहीं देनी पेशेंट की, मेरे को गुस्सा आया ना, मैंने बोल देना, उन्होंने निकाल देना कि अब डेथ होगी किसी की। हाँ। अब वो माँ मेरे पास आके रो रही है कि जवान मुंडा मेरा मर गया, अब दो ढाई लाख रुपए बिल है, कहाँ से दूँ एक डेड बॉडी के लिए। तो मैंने बोला आंटी दो ढाई लाख रुपए इसके लिए इकट्ठा करना, जो बेचारा जिंदा है मर रहा है उसके लिए इकट्ठा कर देते हैं, डेड बॉडी के लिए। अब माँ है, हॉस्पिटल के लिए लड़ना, उन्होंने निकाल देना वहाँ से। अब मेडिकल माफिया बहुत बड़ा है, एम आर पी जो है वो सौ सौ गुना ज़्यादा, उसके लिए बोलना, उन्होंने निकाल देना। अब हम बैठे हैं एक गुरु घर के साथ पार्किंग में आज, तो मेरे में दिल में मेरे ना थॉट आता था, मैं कहा यार ਅਸੀਂ ਇੰਨੀ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਅੱਠ ਸਾਲ, ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ NGO ਦਾ ਕੀ ਫਿਊਚਰ ਹੈ, ਜੇ ਕੋਈ ਨਾ ਇੰਨੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਆਇਆ ਫਿਰ। तो तब दिमाग में ना अड़ गया कि यार कोई जगह ਲਈਏ यार ਜਿੱਥੇ ਬਣਾ ਦਈਏ ਇਹਨੂੰ, ऑफिस ऑफिस बना दिए। फिर पंगा अड़ गया कि पैसे तुम लेते नहीं हो, जगह कैसे बनाए, खर्चा कैसे चलाएं। फिर मैंने वीडियो डाली, मैं कहा ये जगह ली है, ये रेट है, ये बंदे की जगह है, भाई जिसने लेके देनी है इसको आके खुद पैसे दे दो। भाई लोगों ने खुद डील करके उनको जगह ले दी। अब वो जगह बनेगी, कोई सीमेंट डाल देगा, कोई ईंटें डाल देगा, बन जाएगी। फिर उसके अंदर जो पेशेंट्स आएंगे रोज दो दो सौ तीन तीन सौ पेशेंट मेडिसिन लेने, कोई मेडिसिन ले देगा, कोई टेस्ट करवा देगा, कोई डॉक्टर की सैलरी दे देगा, कोई स्वीपर की सैलरी दे देगा। तो ऐसे कितने सालों तक ये भला चलता जाएगा। पौधा लगाया था छोटा सा, अब सारी दुनिया में जितने भी लोग जुड़ना चाहते हैं वो जुड़ के हमसे ना पहले हिसाब मांगे, पाजी कैसे कर रहे हो। पहले तो कोशिश करेंगे हमारे पास विजिट करें, जो विजिट नहीं कर सकते हम उनको डायरेक्ट पेशेंट अडॉप्ट करवा देंगे कि पाजी ये आपका पेशेंट है, इस पेशेंट की हेल्प आपके अलावा किसी से नहीं हो रही, आप पेशेंट का नंबर ले लो।
हम्म।
पर एक शर्त होगी कि उस पेशेंट को हमारी, हमारी बिना नॉलेज के पैसे नहीं डालने, क्योंकि आप किसी पेशेंट को बीस हज़ार भी दे रहे हो ना, मैं कह रहा हूँ हमें बता दो, हमें जेलसी थोड़ी है, पर हमें पता रहे कि इनको बीस हज़ार दिया था भाई साहब वो कहाँ गया, वो शराब ना पी जाए, वो गलत काम ना कर जाए।
हाँ। हाँ। एग्जैक्टली।
तो ऐसी दुनिया में इतने मरीज नहीं है जितने हेल्प करने वाले हैं। पेशेंट तो है सौ, हेल्प करने वाले हैं हज़ार, तो फिर सौ की हेल्प क्यों नहीं हो रही? क्योंकि वो हज़ारों को पता ही नहीं लग रहा कि कहाँ से पेशेंट अडॉप्ट करना है।
कहाँ से करें? करेक्ट, करेक्ट। और भरोसा नहीं है यार, आज की तारीख में सबसे बड़ा प्रॉब्लम ही भरोसे का है। एक इंसान को दूसरे इंसान पे बिल्कुल भरोसा नहीं है, ना ही करना चाहिए, क्योंकि ज़माना सच में बहुत ख़राब है।
तो ये सारी बात मुझे देख के क्योंकि मैं मतलब मैं तुम पे भरोसा ना करूं?
अरे नहीं, वैसे नहीं, वैसे ही बोल।
मेरे पापा कहते होते हैं ये ज़िंदगी ना बड़ी लिमिटेड सी है, चालीस पचास साल सत्तर साल, तो जितना हो सके ना लोगों के इतना मोहब्बत करके जाओ ना कि जीते जी आप किसी को मत रुलाओ, पर आपके जाने के बाद हर आंख रोए कि यार गया क्या कर गया यार।
क्या बात है यार, क्या बात है यार।
अब आज जो दुनिया कर रही है ज़्यादा से ज़्यादा इनके, अब हम याद करें, हमें अपने परदादे का नाम याद है, किसी बच्चे को पकड़ लो, नहीं याद।
हाँ।
तो आप क्या उम्मीद करते हो कि आप इतना साम्राज्य दे दोगे अपने बच्चों को और वो आपकी दीवार पे फोटो लगी होगी, कपड़ा भी मारेंगे? अगर आप किसी के लिए करके जाओगे 500 साल याद रखेंगे लोग।
कोई ऐसा किस्सा है दिल दहलाने वाला कि इस हद तक भी लोग जा सकते हैं, या ऐसा भी हो सकता है अपने छोड़ दें?
दीदी रोज इस चीज़ का एहसास होता है कि मैं, हमारे बिल्कुल साथ ना गुरु घर, गुरुद्वारा साहब है, तो जब भी हमारे पास आके कोई रोता है ना, जैसे 50 पेशेंट आए, पाजी अब हम बैठे हैं ऐसे है ना, हम भेजे बाहर से, चलो भेजो बंदों को। अब आपने एक स्टोरी सुनी, आप तीनों ये पहली स्टोरी दिल पे लगा के बैठे, तो 50 कैसे सुनोगे?
ओहो।
हाँ।
आपके दिल पे लग गई दीदी, रोने लग गए, चलो यार दे इसको, दे जितने पड़े हैं दे दे, चलो वो चला गया, खुश कर दे। दूसरा आ गया, उसको कैसे खुश करना, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां। पहले तो आपको मेंटली बड़ा स्ट्रांग रहना है, दिल पे नहीं लगानी बात, क्योंकि अगर दिल पे लगा लोगे पाजी अब दुनिया में इतना कुछ हो रहा है, मैं तो पागल हो जाऊंगा।
हाँ, मेंटल स्टेट। हाँ।
मैं 2 बार डिप्रेशन में जा चुका हूँ पहले यही चीजों से, छोटी उम्र थी, मैं पहले सोचूं मैं करियर देखूं, पैसे कमाऊं, अपने पैरों पे खड़ा हूं कि ये करूं, समझ ही ना आए।
हाँ।
ये तो शुक्रगुजार है सोशल मीडिया का, पिछले 1-2 साल से मोनेटाइजेशन होगी इसकी, तो मेरा तेल पानी का खर्चा निकल गया, नहीं तो मैं तो गया था एक टाइम पे।
हाँ।
दीदी मैंने ये सोच लिया था मैं फैक्ट्री जाना है कि मैं NGO चलानी है। जब NGO की तरफ देखता था ना डोनरों की कमी ना पेशेंटों की, अब मेरे पास पेशेंट भी खुले हैं, डोनर भी खुले हैं, मैं बंद कैसे कर, कैसे करूं, बहाना ही नहीं है कोई। फैक्ट्री जाना था, करियर खड़ा था, मैं सोचूं यार रोज 50 मरीज आ रहे ने, 50 डोनर आ रहे ने, मेरे को रब तो देख रहा है कि तेरे को गलत है नहीं, तेरे को बंद करन दी NGO, तो बंद कितना करेगा? पहले मैं सोचता रहा कि डोनर आने बंद हो जाएंगे तो मैं रब नूं कह दूंगा भरावा पेशेंट ही पेशेंट ने, डोनर है ही नहीं, ऐसे करता था।
हाँ।
पर भगवान की लीला पाजी यार, पेशेंट आता है, डोनर अपने आप ही फोन आया था, पाजी मैं लुधियाना आया हुआ था तो मेरी 50,000 सेवा है, पाजी मैं गुजर रहा था लुधियाना से, मेरी 10,000 सेवा है। I swear पाजी अजूबे रोज होते हैं, रोज। पाजी मैं ना एक टाइम पे सोचता था कि यार हमारे सबके बर्थडेज आते हैं ना, आपका कभी बर्थडे कभी बर्थडे, तो यार जे कल्ले सारे लुधियाने वाले लोग कल्ला जन्मदिन मनाना शुरू कर देन साडे कोल, अपने बर्थडे पे आए है ना, तो ये बोलता होता था पाजी वो दिन गया, आज रोज 5-7 बर्थडे रोज।
हाँ यार,
मैं क्या यार ये रब ये जान के वो आ रहा है,
यानी कि हर दिन जिस जिस भी किसी का बर्थडे है वो पाँच हजार रुपया या दस हजार रुपया जो भी अपनी यथाशक्ति।
प्रोबेबिलिटी बन गई ना। अब रोज किसी ना किसी का बर्थडे, तो अब ये
हाँ।
कितनी अच्छी बात हमको भी बोल दी आपने।
अब ये सारे सोचें। अब आप सोचो कि एक महीने में एक दिन मैंने मुंबई में ये यहाँ पे जगह पे सेवा करने जाना, अब आप जैसे अगर 500 परिवार सोच लें तो आपकी वारी एक साल में बाद आएगी।
करेक्ट।
हाँ
पर लोगों के पास टाइम नहीं है, मेरे पास गरारी है।
इतने मिलियनर्स, इतने बिलियनर्स मुंबई में है, तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं, रोज एक आदमी भी एक जगह पे जाए,
सो, अब सोचो ये प्रैक्टिकली सोचें पॉसिबल है, पर हो नहीं।
बहुत ही सिंपल बात है। बट
अगर आपको बोला जाए पाजी आपने एक दिन एक साल में जाना सेवा करने, निकाल लोगे? बोले हाँ अनमोल मैं निकाल लूंगा, क्या होगा एक दिन दे देंगे, गोलू गोले का बर्थडे बना लेंगे।
बिल्कुल। हाँ हाँ।
तो ये लोग अगर सारी ये, अब मैं कहता हूँ कि ये सुन के पॉडकास्ट ना लोग अपनी अपनी सिटी में शुरू करें, जरूरी नहीं मेरे, मेरे नाम से शुरू करना है। तुम बोलो हम किसी से इंस्पायर्ड हुए थे, पॉडकास्ट देखा था किसी का, मेरा नाम मत लो। लोग इस चीज से भी डरते हैं कि ठोक के बोल पाएँ कि हाँ भाई हमने ये सुना था, ये आइडिया इससे लिया।
बट यार ये आपकी मेरे को सोच बहुत अच्छी लगी। यूजुअली लोग अपनी आईपी, अपनी चीज़ अपनी रखते हैं। आप ये कहते हैं कि मेरे से इंस्पायर होके आप अपने गांव, शहर, मोहल्ले में अगर दो, एक मदद करने वाला और एक मदद मांगने वाले को अगर आप मिला सकते हो तो ये बहुत अच्छा थॉट है यार, बहुत अच्छी सोच है।
और हर शहर में ये दोनों हैं, सबसे बड़ी बात देने।
हर जगह है।
अब आप बैठे हो, अब आप दिल बॉम्बे बैठे तड़प रहे हो, बेटा मेरी सेवा लगवाओ सेवा।
करेक्ट।
अगर मैं आपको बोल दूं पाजी आपके बगल में हॉस्पिटल है चले जाओ, वो यार मैं पाँच मिनट में जा रहा हूँ, पर वो मैनेजमेंट यहाँ से कैसे होगी? अब बॉम्बे दिल्ली में क्या है, एक जगह जाने से दूसरी जगह दो घंटे चाहिए। वो कहता है यार दो घंटे नहीं है, तू पाँच हज़ार पेटीएम ही करवा ले, तू खाते में भी पवा ले।
हम्म, हाँ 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 हाँ, टाइम का बड़ा पंगा है यार।
टाइम का बड़ा पंगा।
टाइम का बहुत पंगा है।
अब देखो ना, अब मेरे पास जो बुजुर्ग आते हैं वहां पर, एक तरफ पेशेंट बैठा है, दोनों माँ बाप रो रहे हैं कि हमारे बच्चे छोड़ गए, हमें पूछते नहीं है, निकाल दिया घर से। दूसरे पास माँ बाप बैठे हैं, बच्चे के लिए रो रहे हैं, हाय मेरा बच्चा बचा लो। मैं दोनों को मिलवाता हूँ, मैं कहा तुसी इन्हूं वड्डा करके की करूँगा, वो दोनों कंफ्यूज हो जाते हैं कि की, की करिए उन्होंने, क्या जवाब है।
हाँ।
एक तरफ माँ बाप बैठे हैं, हमारे बच्चे निकम्मे निकल गए, हमें मारते हैं, इलाज नहीं करवाते, घर से निकाल दिया। अब एक माँ आई थी हमारे पास थोड़े दिन पहले, वो दस दिन से रोडों पे ही रह रही थी। अब ये कितना बड़ा मुद्दा पाजी, हमारे देश में कंजकें होती हैं ना, तो औरत को पूजा जाता है, देवी माना जाता है।
हाँ।
और कितनी लड़के लड़कियां, आपको पता है लड़कियां नशे के चक्कर में दुनिया में, अपने इंडिया में रोडों पे रह रही हैं, उनके साथ कितने गलत काम हो रहे हैं, कोई अखबार में नहीं आता, कोई न्यूज़ चैनल में नहीं आता वो।
हम्म।
अब वो कितनी लड़कियां नशों का शिकार हो गई, कितने लड़कों का शिकार बनती हैं। ऐसे केसेस हमने बहुत रेस्क्यू किए हैं।
हाँ हाँ हाँ,
एक बताता हूँ, एक लुधियाना में समराला चौक है हमारे, तो रात को ना मेरे को एक एक बजे फ़ोन आया कि चार पांच लड़के ना ज़बरदस्ती कर रहे हैं लड़की के साथ रात को। तो हम एक बजे चले गए, तो वहाँ पे गए तो वहाँ पर लड़की बैठी थी, दो तीन शराबी नशे वाले लड़के तंग कर रहे थे। तो हमने उसको पूछा क्या हुआ, कहती है ऐसे ऐसे मेरे पापा ने मेरे को घर से निकाल दिया क्योंकि पता नहीं मैंने लव मैरिज कर ली थी या लड़का ये हो गया। तो हमने उसको समझाया, खज्जल हुए, पुलिस स्टेशन गए, उसके पापा को समझाया। अब ऑन कैमरा बता रहा हूँ कि उनकी ऐसी सेटिंग बैठी, पापा बोल रहे थे कि इसने मेरी नाक डोब दी, मैंने नहीं रखनी घर में, इसने ये कर दिया वो कर दिया। उनको ऐसा समझाया कि कोई बात नहीं, बेटी आपकी है, एक बार माफ़ करो। अब वो आज बेटी अच्छी उस घर में रह रही है। काउंसलिंग एफर्ट ही नहीं करता ना, क्योंकि हमारे यहाँ तो घर तोड़ाने का काम करते हैं,
हाँ।
सही बात है यार। किसी अगर कोई लड़की हो, हम पुलिस बुला के निकल जाएंगे, हम कभी ये नहीं बोलेंगे कि भैया बताइए क्या है।
सॉर्ट आउट करवा दो। हाँ, मेरे पर्सनल नंबर पे हमारी टीम के डेढ़ सौ व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं, जिसमें हर एक दुकान का जहाँ से मेडिसिन जाती है, उनकी फ़ोटो, उनके बिल्स, उनका हिसाब। कल को तो कोई भी आ जाएगा कि इतनी बड़ी बड़ी बातें करता है, डेढ़ सौ तो इसने इंटरव्यू कर ली है, इस बात का जवाब दे।
हाँ। हाँ।
सब कुछ तैयार रखा हुआ, आओ भाई वेलकम, आओ तो सही। अब कोई आता ही नहीं है। बड़े अच्छे काम करने वाले भी हैं, ये नहीं है कि जो NGO पैसे ले रही हैं वो गलत ही हैं। NGO पैसे लेके भी अच्छे काम कर रही हैं, बट 90-99% इसमें गलत ही काम हो रहा है। और जो अच्छे हैं उनको लोग आगे नहीं करते, जैसे अब हम जैसे लोग हैं।
आई थिंक मेरे को लगता है कि मार्केटिंग इज एवरीथिंग। आपको अच्छाई के लिए भी मार्केटिंग चाहिए। हम कभी कभी नहीं बोलते कि अरे ये तो भलाई का काम कर रहा है लेकिन देखो मार्केटिंग कर रहा है। भाई बिना मार्केटिंग के आपको पता कैसे चलेगा
मार्केटिंग वही
हम कैसे मिलते,
कि यहाँ पे ये काम हो रहा है?
सच्ची।
हम कैसे मिलते,
<laughs>
एग्जैक्ट एग्जैक्ट
इतने डोनर्स कैसे मिलते? मार्क मैं कहता, मैं भी बात का जवाब देता हूँ, मैं मार्केटिंग बंद कर देता हूँ आज से। मेरे पास जितने रोज पेशेंट्स आते हैं उतने डोनर दे दो आप, या उतनी डोनेशन दे दो, वीडियो बंद।
खत्म कर। करेक्ट।
मेरे को कोई वीडियो का ये थोड़ी है कि मैंने वीडियो डालनी डालनी है।
वीडियो तो तब डालनी पड़ती है कि लोगों को हजारों वीडियोस में से कोई एक वीडियो टच करेगी, उसको सोच के उठ के आ जाएंगे। अब लुधियाना
मैंने इनकी और भी वीडियो देखी, ऐसे नहीं कि पेशेंट फ़ोन करते हैं या मिलवा देते हैं, कहीं जगह पे बैठे होते हैं सब लोग, ये लोगों के घर भी जाते हैं, जैसा मर्जी घर हो, मैंने वो भी देखा है,
पाजी फिफ्टी परसेंट पेशेंट इसी बातों से ठीक हो गए हैं। जब पेशेंट को प्रॉब्लम होती है, पेशेंट तब नहीं बनता, वो तब बनता जब आप उसको बता देते हो कि that you are a patient.
बहुत सही बात, बहुत
है ना।
वहां पर लोग जब रोते हैं ना, यार पाजी रोता कौन है जो भरा होता है।
सही।
तो अब आजकल लोगों के पास ना बात करने का भी किसी के लिए टाइम नहीं है। तो वहां पे लोग आके जब दुख रख, रखते हैं ना अपना, हम ये परेशान हैं, खुश होकर कहते हैं चाहे हमारी हेल्प हो ना हो, थैंक यू बट आपने हमारी सुनी। मैं एक स्टोरी बनाता हूँ, एक बंदे ने ना तय कर लिया होता है मैंने सुसाइड करना है, मैं लास्ट फोन कॉल करूंगा किसी अननोन नंबर पे, उसके बाद मैं सुसाइड कर लूंगा। तो वो रैंडम फोन करता, फोन आ गया आपको, आपको बोला हेलो मैं अनमोल बोल रहा हूँ, मैंने सुसाइड करना है, तो लास्ट बात तेरे से करूँ। तो आप शौक क्या हुआ, क्यों कर रहा है, बता, चल मैं हूँ ये वो। तो फोन काट देता है, आप उसके घर पहुंच जाते हो एड्रेस निकाल के बचाने के लिए। वो बैठा होता है आराम से, आप कहते हो सुसाइड कैंसिल क्यों कर दिया, क्या कौन सी बात मेरी अच्छी लगी तेरे को? कहता कुछ नहीं लगा तेरा, अच्छा तूने मेरी सुन ली वही बहुत है। इतने दुख हैं, कोई सुनता ही नहीं है, सुनने वाला ही नहीं है।
हम्म, सुनता ही नहीं है कोई किसी की।
अब वहां पर पेशेंट्स आते हैं, फिफ्टी परसेंट पेशेंट्स सिर्फ गाइडेंस से, उनका सुनने से, हौसला देने से, कोई गल नहीं माँ तेरा पुत्त है नहीं, मैं तेरा पुत्त की हो गया, उनको हंसा दिया, उनके घर चले गए। मेरे को भगवान गलत बंदों से बड़ा दूर रखता है। अब मैं आपके लिए मुंबई आ गया यार कि मैं आपको मिलना है,
Punjab से बॉम्बे आ गए थे लोग।
कि आपको मिलना है, वो वही भी इतनी स्ट्रांग है यार, भारती दीदी को जाना है यार, मिलने ही।
ये नहीं, और ये बहुत अच्छा हो गया बिकॉज आई थिंक ये पॉडकास्ट हम इसकी बहुत सारी सीरीज करने वाले हैं, बिकॉज आई थिंक लोगों को मदद कैसे की जाती है उसका भी एक तरीका होता है, और वो तरीका ही समझाने के लिए ये पॉडकास्ट हम आज का हमने किया है, क्योंकि हम चाहते हैं कि पैसा सबके पास है, टाइम सबके पास नहीं है, पर कोई एक ऐसा तरीका निकल सकता है कि जिससे हम लोगों की मदद कर सकें, हेल्प सब करना चाहते हैं।
हम्म, और हेल्प सब करना चाहते हैं,
और ये ये भी मैं कहूंगा कि आई थिंक सोशल मीडिया के थ्रू बहुत फायदा हुआ है यार।
क्योंकि अब हमारा पॉडकास्ट जितना मर्जी अच्छा हो जाए, अगर लोग सुनने वाले नहीं है ना तो इसका कोई फायदा नहीं है।
अग्रीड।
तो मैंने फिल्म की, मैंने गाने किए, मैंने मशहूर होने के अलग अलग तरीके निकाले। आज भी मैं बोलता हूँ मैंने मशहूर होना है, मैं दस क्योंकि मशहूर होऊंगा। अब मैं हिंदी पे शिफ्ट हो रहा हूँ, पहले मेरी हिंदी बड़ी माड़ी थी भाजी, हिंदी में मैं पंजाबी से बड़ा प्यार करता हूँ, मैं पंजाबी मेरी जान है, पंजाबी है
मैं भाजी मुंडे नु सिखाती गुजराती नु।
मैं गुजराती हूँ बट मैनू पूरी पंजाबी आंदी है,
भाजी आप ओए होए होए बेस्ट थिंग अबाउट पॉडकास्ट।
भारती ने सिखाती मैनू पूरी पंजाबी।
जैसे आपके पापा ने अच्छाई की और अनमोल निकला, हम चाहते हैं कि जब से गोले को समझ आए ना, हम भी एक अच्छाई शुरू कर रहे हैं। हम एक गुल्लक लगा रहे हैं जिसपे हम लिखेंगे एक जरिया, और गोले के लिए जब भी कोई मिलने आता है उसको गिफ्ट देता है, पैसे देता है, उसका हाफ पैसा उस गुल्लक में जाएगा।
वाह,
और गोले के बर्थडे पे जितने भी उसके अंदर पैसे इकट्ठे हुए होंगे, चाहे जितने भी हो, वो एक जरिया में जाएंगे। ये हम, हमें लगता है कि हमें आज से ये करना चाहिए, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि हमारा बेटा भी बड़ा होके ना बॉम्बे का अनमोल बने, क्योंकि ऐसा नहीं कि पंजाब में अनमोल है, अनमोल हर शहर में है, लेकिन अपने आप को देखने की ज़रूरत है, सामने वाले का दर्द समझने की ज़रूरत है।
अभी देखो कितनी अच्छी मोमेंट है, आपने सिर्फ एक थॉट डाला है और कितना प्रैक्टिकल है। और जो हर बंदा ऐसे करने लग जाए, जब भी माइंड में आपको मंथली इनकम हो ना, उसका जितना भी आप एक परसेंट दो परसेंट निकाल दो कि ये भाई डाल दिए बॉक्स में, उसके बाद एक साल बाद एक दिन निकालो सेवा के लिए।
अरे अच्छा बड़ा लगता है यार।
यार आप आओगे ना मेरे पास पंजाब, आपको पचास पेशेंट दूंगा मैं। आप दो दो मिनट सबके पास बैठोगे, एक तो खुशी की भारती जी मिल रहे हैं, ऊपर से आप उनके बच्चों की किसी की फीस दे रहे हो, किसी के घर की छत बनवा रहे हो, किसी के पेशेंट की कर रहे हो। यार आप एक दिन में इतनी दुआ ले जाओगे, साल फुल, एक साल बाद फिर आओ, छह महीने बाद फिर आओ, इससे सेवा बड़ी कोई हो ही नहीं सकती। आप दो साल पहले मेरा कोई इंटरव्यू सुन लेना, कल पे ही जाना, पाजी यार ये नहीं है, पाजी लोग ऐसे। जब से मैंने गुरबानी के लड़ लगाऊं ना या परमात्मा के लड़ लगाऊं, यार पाजी लाइफ बदल गई यार। मैं पहले सोचता होता था कि भगवान का नाम जप जप के क्या सीखूंगा मैं, एक ही नाम बार बार जप रहा हूँ सुबह उठ के, सारे कहते हैं सिमरन करो नाम जपो, सिमरन करो नाम जपो, इसका फायदा क्या है?
हम्म
क्योंकि जो हमारे गुरु ने शिक्षा दी है गुरबानी में या चाहे भगवत गीता में, उस पर अमल करो।
हाँ।
तो ये नहीं जवाब मिल रहा था कि बार बार उनका नाम चैंट करके या करके चैंट के, और पाजी मैं ऑन कैमरा कहना चाहता हूँ, नाम चैंट कर करके ना कूल रहना शुरू हो गया मैं।
चैंटिंग का बहुत फायदे हैं।
शुक्र हेल्प नहीं भी हो रही ना, ठीक है परमात्मा तेरी अच्छी रजा है। आप देखो पाजी कि कितना बड़ा समाज है जो सारा दिन लोग कल्पते रहते हैं ना, कसूर उनका नहीं, कसूर उनके सोशल मीडिया का, उन्होंने देखनी नेगेटिविटी है।
हाँ, वेरी गुड यार,
नहीं नहीं यार, बहुत अच्छा लगा यार, अमेजिंग पॉडकास्ट
सच में बड़ा इमोशनल फर्स्ट टाइम, मतलब पीछे वाले भी सारे शांति हो गए, वरना इनको सबको देखा था आज सब चुप बैठे हुए हैं, ये फर्स्ट टाइम हुआ है, वरना यहाँ पे ठहाके होते रहते हैं, समझदारी वाली बातें, भगवान की बातें, कितनी चीजें हुई हैं, लेकिन पहली बार हुआ है।
सब। यस, बट आज इतने, आज जितने इमोशनल कभी नहीं हुए।
और हर जितने भी ये लोग पॉडकास्ट देखेंगे सुन रहे हैं, मेरा ये बेस्ट पॉडकास्ट है।
नहीं यार, बहुत अच्छा लगा, ये बहुत इमोशनल और सच्चा पॉडकास्ट था।
Thank you so much guys, और बस देखते रहिए LOL पॉडकास्ट।